भक्त कवियों ने तो यहाँ तक माना है कि राम ही जीवन मूल्य हैं और उन्हें पाने के लिए भक्त परम पवित्र प्रेम को ही माध्यम बना सकता है। मैथिलीशरण गुप्त लिखते हैं, राम तुम्हारा नाम स्वयं ही काव्य है, कोई कवि बन जाए सहज संभाव्य है। वास्तव में ये जो भक्ति है, इसलिए प्रेमा भक्ति को विशेष महत्व भक्तिकाल में दिया भी गया है। इसीलिए भक्ति के अनेक रूपों की चर्चा हमारी कविता में, हमारे कवि समाज में मौजूद है। माधुर्य भक्ति भी है, सख्य भक्ति भी है और प्रपत्ति की भी भक्ति है, प्रेमा भक्ति भी है। संत काव्य परंपरा के प्रवर्तक कबीर माना यही जाता है कि वो ज्ञान मार्गी थे, किंतु प्रेम को उन्होंने भी परम तत्व माना। ज्ञान मार्गी होकर भी वो प्रेम की महत्ता को बार बार स्वीकार करते हैं, रेखांकित करते हैं, उद्घाटित करते हैं। आखड़ियाँ झाई पड़ी, पंथ निहार निहार, जी बड़ियाँ छाला पड़िया, नाम पुकार पुकार। ढाई आखर प्रेम का पड़े सुपंडित होए। इसलिए प्रेम को वो परम तत्व मानते हैं। ऐसी धारणा, ऐसी दृष्टि, ऐसी सोच वाले कबीर सत्य और प्रेम को वस्तुतः साकार भले ही ना कर सके हों। सूर ने प्रेम को व्यक्तित्व प्रदान किया। कबीर आदि संत कवि प्रेम को व्यक्तित्व प्रदान नहीं करते। हालाँकि कहीं कहीं हरिमोर पीयू में राम की बहुरिया ऐसा कहते हैं, या हम घर आए राजा राम भरतार, दुल्हन गावहु मंगलाचार।
या कबीरा कूता राम का मुतिया मेरा नाम, गले राम की जेवड़ी जित खींचे तित जाऊँ। किंतु जिस तरह से सूरदास ने या अष्टछाप के कवियों ने प्रेम को व्यक्तित्व दिया कृष्ण के रूप में, राधा के रूप में, मीरा ने प्रेम के स्वरूप गोविंद को अपने पति रूप में ही स्वीकार कर लिया। अपना संपूर्ण वर्चस्व, लोकलाज, पद प्रतिष्ठा, पूरा जीवन वो अपने प्रेम और प्रेम पात्र को दे देती है। इसलिए तोल कर लिया इन मूल्यों के मूल्य प्रेम प्रेम स्वरूप गोविंद को, वो कहती हैं, माई री, मैं तो गोविंद लीनो मोल। ये जो गोविंद है, इसको जब लिया है, इसको जब खरीदा है तो बहुत कुछ दिया है उसके लिए। कोई कहे हल्को, कोई कहे भारी, मैं लीनो तराजू तोल, मायरी मैं तो गोविंद लीनो मोल। वास्तव में इस प्रेम स्वरूप, प्रेम प्रतीक आराध्य को, कृष्ण को जब वो ग्रहण करती हैं, स्वीकार करती हैं, प्राप्त करती हैं तो जीवन देकर अपना सब कुछ सर्वस्व त्याग कर, न्यौछावर करके प्रेम को मोल लेती हैं। वह उस प्रेम के बराबर पूरे जीवन को ही एक मूल्य बना देती हैं। मीरा ने इस जीवन मूल्य में अमरत्व को प्राप्त किया है। जब ईश्वर से ही प्रेम हो गया, सर्वशक्तिमान से को ही अपना सब कुछ मान लिया तो फिर ये जीवन मरण का, आवागमन का भय स्वतः समाप्त हो गया। अमरत्व प्राप्त कर लिया। तुलसी ने धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष के ऊपर राम पद प्रीति, इसी को जीवन मूल्य माना। हालाँकि काव्य प्रयोजन पर जब हम हमारे आचार्य विचार विमर्श करते हैं तो कविता के प्रयोजन में ये चतुष्पुरुषार्थ भी समाहित है। किंतु तुलसीदास धर्म अर्थ काम मोक्ष से भी ऊपर राम पद प्रीति को ही जीवन का मूल्य मानते हैं। अर्थ न धर्म, न काम रुचि, गति न चयऊ निधान, जन्म जन्म रति राम पद, यह वरदान न आन।
राम व्यक्ति चरित्र नहीं, मूल्य चरित्र हैं। राम का पूरा जीवन, उनकी पूरी जीवन शैली जन्म से लेकर और अंतिम समय तक वो साक्षात एक मूल्य चरित्र बनकर हमारे सामने उपस्थित होते हैं। जीवन मूल्यों को साकार करने वाले, उनके साकार विग्रह के रूप में वो उपस्थित होते हैं। तुलसी ने रामराज्य का जो चित्रण वर्णन किया है, दैहिक दैविक भौतिक तापा, राम राज्य का ही नहीं व्यापा। राम राज्य की परिकल्पना विलक्षण परिकल्पना है। यह वो राज्य है जहाँ दैहिक, दैविक, भौतिक कोई ताप किसी को व्यापता नहीं है। वस्तुतः वह मानव जाति के लिए एक आदर्श की परिकल्पना है। तुलसी के काव्य में सर्वत्र लोक मंगल की भावना विद्यमान है। लोक और लोक मंगल, तुलसी ने जैसा चिंतन किया है, इसलिए तुलसी की लोक मंगल की अवधारणा अन्य कवियों से अलग है, विलक्षण है। तुलसी लिखते ही हैं, जासु राज प्रिय प्रजा दुखारी, सो नृप अबस नरक अधिकारी। जिस राजा के राज्य में प्रजा दुखी हो, जो प्रजा के सुख समृद्धि की कल्पना कामना न कर पाता हो राजा, जो प्रजा के लिए चिंतन मनन न करता हो, जो प्रजा के हित की रक्षा के लिए अपने जीवन को अर्पित ना करता हो, वो राजा राजा नहीं है, वो तो नरक का अधिकारी है। सोनिप अबस नरक अधिकारी, जासुराज प्रिय प्रजा दुखारी। जिसके राज्य में प्रिय प्रजा दुखी है, वो राजा अवश्य ही नरक का अधिकारी होता है। ऐसी अनेक उक्तियाँ तुलसी के चिंतन के मूल्यों का ही परिणाम है। तुलसी वेदमत, साधुमत और लोकमत, इन तीनों का समन्वय करते हुए अग्रसर होते हैं। ये त्रिवेणी उनकी कविता में, उनके साहित्य में प्रवाहित होती है, जिसमें वेदमत भी है, साधुमत भी है और लोकमत भी है।
तुलसीदास लोकमत को सर्वाधिक महत्व देते हैं। तुलसी का काव्य स्वांत सुखाय की प्रतिज्ञा से लिखा गया काव्य है। फिर भी उनके स्व में पर शामिल है, पूरी तरह से समाहित है। वास्तव में तुलसी एक उदात्त धारणा और भावना के कवि हैं। उनकी मान्यताएँ औदात्य लिए हुए हैं। कीरति भनिति भूति भली सोई, सुर सरी सम सब कह हित होई। सुरसरी यानी देव नदी, अर्थात गंगा। गंगा कोई भेद करती नहीं है। व्यक्ति से, पद से, लिंग से, क्षेत्र से, भाषा से, आयु से कोई भेद नहीं करती। सुरसरी की तरह सबका हित, गंगा नदी सबका कल्याण करती है, कोई कैसा भी हो, कुछ भी हो। उसी तरह कविता भी, साहित्य भी इन मूल्यों को आत्मसात किए होता है, होना चाहिए। कीर्ति, कविता और संपत्ति वही उत्तम होती है जो गंगा की तरह सबका हित करने वाली हो। यश, ख्याति, प्रसिद्धि या प्रतिष्ठा, ये तभी कारगर और सार्थक है जब इससे समाज का, सामाजिकों का, मानव मात्र का, प्राणी मात्र का हित हो। इसी तरह साहित्य, काव्य और संपत्ति भी, संपत्ति का होना भी तभी सार्थक होता है जब उससे लोकहित सधे, जनहित सधे। ठीक वैसे ही जैसे गंगा, तुलसी का साहित्य सबकी चिंता का उद्देश्य लेकर रचित है। वो किसी वर्ग विशेष की चिंता नहीं करता, वो सबकी चिंता करता है। मुख्य धारा का व्यक्ति हो या हाशिए का व्यक्ति हो, सब एक समान है। उनकी मूल्य चेतना के केंद्र में मनुष्य रहता ही है। मनुष्य के सपने, मनुष्य की आकांक्षाएँ, इन्हीं को केंद्र में रखकर तुलसी साहित्य का सृजन करते हैं। वास्तव में हर बड़ा कवि मानवीय संवेदनाओं का चितेरा बनकर ही आता है। कबीर ने बाह्य आडंबरों पर जो कड़ी चोट की, वह वस्तुतः मानवीय मूल्यों को समग्रता स्थापित रखने के उपक्रम का ही एक हिस्सा है। मानव मात्र में एक ही सत्ता संचरित होती है, विभेद की सारी कोशिशें व्यर्थ हैं। इश्क मस्ताना कबीर इसे समझकर फिर सबको समझाते भी हैं। ज़ोर खुदाई बसीती बसत है और मुलुक किए केरा, तीरथि मूरति राम निवासी, दो मही किबहु न हेरा। कि राम को मूर्ति में या तीर्थ स्थलों में नहीं, वो खुदाई तो अपने भीतर है, न वो मस्जिद में है, न वो मंदिर में है। यहाँ वहाँ हम व्यर्थ में खोज रहे हैं। हमारा आराध्य, हमारा ईश्वर, हमारा राम तो हमारे मनोमस्तिष्क में विराजमान है। कबीर के ऐसे सभी प्रश्न मानवीय मूल्यों को जगाने का प्रयत्न करते हैं। कबीर अपने अंतर जगत का वैविध्य संधान करते हैं और उसी से जीवन की विराटता का सृजन भी करते हैं। सूफी काव्य धारा के प्रवर्तक कवि मलिक मोहम्मद जायसी मानवीयता की पृष्ठभूमि पर कविता रचते हैं। हिंदू तुरक दुबो रन गाने, उनके यहाँ दोनों पक्षों का पूरे आदर सम्मान के साथ, आत्मीयता के साथ वर्णन और चित्रण हुआ है। पद्मावत में प्रेम को अपार विशिष्टता देकर जायसी अपने साहित्य को मानवीय मूल्यों की आधार भूमि, आधारशिला पर खड़ा करते हैं। मानुष प्रेम भयउ बैकुंठी, नाही तो साह कार भी मुंठी। इस तरह सूरदास ग्रस्त जीवन और परिवार की पृष्ठभूमि पर प्रेम और वात्सल्य भाव का सघन तन्मय चित्र रचते हैं। मानवीय मूल्यों का आलोक सहज रूप से साहित्य में भर देते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इन कृष्णोपासक वैष्णव कवियों ने जीवन के प्रति अनुराग जगाया या कम से कम जीने की चाह बनी रहने दी, इस पर बल दिया।
वो इस तरह की विरक्ति की बात नहीं करते जो सब कुछ छोड़ दे या छोड़ने को बाध्य और प्रेरित करे। वास्तव में विषम परिस्थितियों के बीच किसी जाति की जीवन इच्छा को बनाकर रखना सबसे बड़ा मानवीय मूल्य है। कवि का धर्म है कि अपने पाठक को, सामाजिक को यदि विचलित होते देखता है, पथ से विमुख होते देखता है, हताश होते देखता है तो वह कोशिश करता है कि उसकी जो जीवन इच्छा है, जीने की इच्छा, वो बनी रहे। निराशा, हताशा उसे जीने की इच्छा से विलग ना कर दें। यही सबसे बड़ा मानव मूल्य है। सूफी कवियों ने भी प्रेम मार्गी काव्यधारा का विधान रचकर प्रेम को सर्वश्रेष्ठ मानव मूल्य के रूप में प्रस्तावित किया। चारों काव्य धाराएँ मध्यकाल में, सूफी, संत, राम काव्य और कृष्ण काव्य, या इन धाराओं से अलग रहकर भी जो कवि कविता कर रहे हैं, साहित्य सृजन कर रहे हैं, उस समग्र भक्ति कविता में अखंडता और समन्वय इनका समावेश मिलता है। कबीर जायसी, तुलसी सूर, ये यद्यपि अलग अलग काव्य धाराओं का प्रतिनिधित्व करने वाले रचनाकार हैं, बड़े कद के कवि हैं, किंतु इन सभी कवियों के मूल्य बोध को यदि हम देखें परखें तो एक ही धरातल पर दिखाई देते हैं। प्रेम, भक्ति, परोपकार, करुणा, ये सब तत्व मानव मूल्यों की आधारशिला पर टिके हैं। मानव जीवन के प्रति जिजीविषा को भी प्रबल बनाते हैं। इस तरह मानव मूल्यों के निकष पर अब्दुल रहीम खाने खाना का साहित्य और व्यक्तित्व वास्तव में अपूर्व उपलब्धि बनकर आता है। उनके संदर्भ में एक बड़ा प्रचलित और महत्वपूर्ण दोहा मिलता है, खान खाना नवाब हो मोहि अचंबो ई, आयो किम गिरि मेरु मन साढ़ा तिहस्यो दे। मुझे यह आश्चर्य है कि खान खाना का मेरु पर्वत जैसा मन साढ़े तीन हाथ की देह में कैसे समाया है। वास्तव में वही रहीम जो कहते हैं then हार कोई और है ताते नीचे नैन।
लोग भरम मुझ पर करें। लोग तो ये सोचते हैं कि दान मैं दे रहा हूँ, दानवीर हूँ। वो कहते हैं, और नेत्र मेरे नीचे इसलिए रहते हैं क्योंकि वस्तुतः मैं देने वाला नहीं हूँ, देनहार कोई और है। देने वाले तो विधाता हैं, ईश्वर हैं। मुझे तो माध्यम मात्र बना लिया, ताते नीचे नैन, इसलिए मैं अपनी नज़रों को मिला नहीं पाता हूँ। रहीम अकबरी दरबार के आभूषण थे, सही अर्थों में सच्चे हिंदुस्तानी थे और विद्यानिवास मिश्र जिन्होंने रहीम ग्रंथावली का संपादन भी किया, उन्होंने तो लिखा, सारा जीवन राम राम में बिताया और बात उसने की आम आदमी के जीवन की। तो संपूर्ण जीवन तो राम भक्ति की, राम को याद किया और जन सामान्य की चिंता की। रहीम ने अपने उदार, संवेदनशील और सहिष्णु हृदय को वास्तविक अनुभवों के बीच रखकर जिस मार्मिकता के द्वारा अभिव्यक्त किया, वह अबाध गति से उनके दोहों में उद्घाटित होता है, प्रवहमान होता है। रहीम के अनुसार वही परोपकार सच्चा परोपकार माना जाता है जिसे जोखिम उठाकर किया जाए। पीड़ा अगर परोपकार करने में होती भी है तो वो सहर्ष स्वीकार्य है। कष्ट उठाकर यदि दूसरे का हित किया जाए तो वह सहर्ष स्वीकार्य है। घोड़ा अपने गले को रस्सी से बंधवाता है, कुएँ से जल भरता है और अपने अस्तित्व को जोखिम में डालकर भी अनेक प्यासों की प्यास बुझाता है। रहीमन रीति सराहिए, जोघट गुण सम होए। घड़ा जो है, वो रस्सी से बंध कर कुएँ के अंदर जाता है। भीति आप दे डारी के सबे पियाबे तोय। अपने को रस्सी से बांधकर कुएँ के अंदर उतार देने का साहस करता है घट, घड़ा। किंतु बंधन सहकर, कष्ट सहकर, वह जब जल भर के लाता है तो उससे जो प्यासों की, ज़रूरतमंदों की पूर्ति होती है, तृप्ति होती है, वह अद्भुत है। मनुष्य का मनुष्य के साथ संबंध अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह सबसे बड़ा मूल्य है। इसलिए रहीम कहते भी हैं, रूठे सुजन मनाइए, जो रूठे सो बार। रहीमन फिर न फिर न पोयत टूटे मुक्ताहार। ये जो मोतियों की माला है, ये यदि एक बार टूट जाए तो फिर उन मोतियों को पोहना, पिरोना ये संभव नहीं हो पाता। इसलिए कोशिश कीजिए कि मोतियों की ये माला टूटे नहीं, इसे संजो कर रखिए। इसलिए रूठे सुजन मनाइए। यदि कोई रूठ जाए, नाराज़ हो जाए किसी बात पर, मान करने लगे तो उसे मना लीजिए। कोशिश कीजिए कि वो मान जाए, वो रूठा हुआ ना रहे। भले ही ऐसा एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, सौ बार करना पड़े, करना चाहिए। क्योंकि एक बार यदि रिश्ता या संबंध विच्छेद हो गया, खत्म हो गया, टूट गया तो फिर उसे संजोना, फिर से बनाना ये बड़ा कठिन है। रीतिकालीन साहित्य श्रृंगार का काव्य माना जाता है, जहाँ नैतिकता लगातार चेरी की भूमिका में दिखाई देती है। पर ऐसे समय में भी वृंद, बिहारी, गिरधर गिरधर कविराय, दीनदयाल गिरी, बेताल, भड्डरी, न जाने ऐसे कितने चिंतक विचारक हैं जिन्होंने अपने नीति काव्य से आप्लावित किया, उपकृत किया, वैयक्तिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, राजनीतिक मूल्यों की प्रतिष्ठा की, स्थापना की और नीतिपरक दोहों के द्वारा जन सामान्य को और शासन, यानी राजा को भी और जन सामान्य को भी उचित दिशा प्रदान की। तभी तो बिहारी कहते हैं, नहीं पराग, नहीं मधुर मधु, नहीं विकास ही काल, अली कली ही सो बंधो आगे कौन हवाल। वही बिहारी यह भी कहते हैं, दुसह दुराज प्रजान को क्यों न बड़े दुख द्वंद, जगत अंधेरो अति करे, मिली मावस रविचंद। एक बड़ा प्रसिद्ध कथानक है, राजा जयसिंह नवोड़ा नायिका के प्रेम पाश में इस तरह लिप्त हो गए थे कि उन्हें राजकाज की सुधबुध जाती रही, यानी अपने दायित्व और कर्तव्य से विमुख हो गए, उदासीन हो गए। तो बिहारी ने उस राजा को सचेत करने की दृष्टि से, जागरूक करने की दृष्टि से, कर्तव्य बोध कराने की दृष्टि से ये दोहा लिखा और भरे दरबार में उन्हें सुनाया भी, नहीं पराग, नहीं मधुर मधु, नहीं विकास ही काल, अली कली ही सो बंदे आगे कौन हवाल।
तो कवि जो होता है वो क्रांति दर्शा भी होता है, दृष्टि भी होती है उसके पास, वह राष्ट्रभक्त भी होता है। बिहारी ने राष्ट्र के शासकों को कर्तव्य बोध कराया, अमूल्य मानवीय मूल्यों से अवगत कराया, उसका एहसास कराया, धर्म, राजनीति, समाज, व्यवहार, व्यापार और भक्ति, वैराग्य, सत्संग, स्त्री, कपाट, आडंबर, कपट, आडंबर, धन, इन सबसे संबद्ध अनेक दोहे बिहारी ने लिखे। एकमात्र रचना बिहारी सतसई, और उसी रचना में श्रृंगार का भी समावेश है, भक्ति का भी समावेश है, नैतिकता का भी, मूल्यों का भी समावेश है, प्रकृति भी है, चिकित्सा भी है, खगोल शास्त्र भी है, धर्मशास्त्र भी है, युद्ध शास्त्र भी है, सभी कुछ है। तो जो साहित्य और मानवीय मूल्यों के बीच निकट संबंध को रेखांकित रेखांकित करता है, उस साहित्य का सृजन बिहारी करते हैं, कवि रीतिकाल के कवि करते हैं। रीति युग के कवियों ने श्रृंगार, वीर और नीति के साथ साथ धर्म और दर्शन पर भी, अध्यात्म और भक्ति पर भी प्रचुर मात्रा में लिखा है। रीतिकालीन कवि मानस और मानव में अभेदता को स्वीकार करता है। जीवन के प्रति ऐहिकता मूलक दृष्टिकोण, श्रृंगार भाव तथा कलात्मक प्रवृत्ति के बावजूद भूषण, वृंद और गिरधर कविराय आदि कवियों ने वीरता, भक्ति, नीति और जीवन के प्रत्येक पहलू पर विचार किया है, चिंतन किया है। समाज को लोकहित और परहित की, सर्वहित की पराकाष्ठा से जोड़ा है। आधुनिक काल में साहित्य का चौमुखी विकास हुआ, अनेक नए गद्य रूपों का प्रस्फुटन हुआ और उनमें जीवन के परंपरागत मूल्यों के साथ साथ जीवन मूल्यों का भी सूत्रपात हुआ। भारतेंदु ने अंधेर नगरी, विषस्य विषमौषधम, भारत दुर्दशा ऐसे नाटक लिखे। ध्रुव स्वामिनी, इनमें युगीन समस्याओं को भली भांति प्रतिबिंबित करने का प्रयत्न किया गया है। भारतेंदु युगीन साहित्य में सत्य, न्याय, त्याग, उदारता आदि मानवीय मूल्यों के प्रति आस्था उत्पन्न करने, प्राचीन संस्कृति के प्रति प्रेम जगाने पर अधिक बल दिया गया है। प्रसाद ने अपने नाटकों के ऐतिहासिक कथानकों के परिवेश में नए मूल्यों को संजोया है। आधुनिक युग में उपन्यास मानव मूल्यों का समावेश व्यापक फलक पर करते हैं। प्रेमचंद ने उपन्यास को मानव चरित्र का चित्र यूँ ही नहीं कहा। भारतेंदु, हरिश्चंद्र, बालकृष्ण शर्मा, बालकृष्ण भट्ट, सरदार पूर्ण सिंह, महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्यानिवास मिश्र आदि के निबंध मानव मूल्यों की प्रस्तावना के बड़े अध्यायों को उद्घाटित करते हैं।
इस तरह रामचंद्र शुक्ल की आलोचना जिस सभ्यता समीक्षा का आधार बनती है, वह वस्तुतः मूल्य समीक्षा ही है। इसी तरह महादेवी वर्मा भी मूल्यों की व्याख्या करती हैं। रेखाचित्र हो या संस्मरण, मार्मिक मानवीय आख्यानों की तरह वो पढ़े जाते हैं। महादेवी वर्मा की लेखनी में एक अलौकिक प्रतिभा है, क्षमता और शक्ति है। आधुनिकता की मिशनरी पत्रकारिता बलिदान और कर्तव्य पलायन का बृहत मूल्य विनिर्मित करती है। गद्य की तरह आधुनिक काल का प्रत्येक पद्य चरण भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावाद, राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा, प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, नई कविता और कविता मानवीय मूल्यों के जागृत बोध को परिलक्षित करती है। कुल मिलाकर कह सकते हैं कि आधुनिक काल तक, आदिकाल से आधुनिक काल तक हम पूरे साहित्य को, गद्य और पद्य को देखें तो हमारे Hindi के रचनाकारों ने मानवीय मूल्यों को साहित्य में पिरोकर कथावस्तु से या पात्र से, पात्र योजना से जोड़कर उन्होंने मूल्य और साहित्य के अंतर संबंधों को उद्घाटित किया है। मित्रों, इस विषय को यहाँ विराम देते हैं। पुनः नए विषय के साथ आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। नमस्कार।